हेलो एन वेलकम तू व्यू स्पोर्ट माच प्रिव्यू पीएसल का ये माच नमबर 23 पेशा वर्जालमी वर्सेज लाहूर कलंदर्स इस प्रिव्यू में हम देखेंगे प्लेयर के वेन्यू रिकॉर्ड्स तॉप पिक्स, दिफेरेंचिल ओप्शिन बात करें इस गेम की तो रावल पिंडी क्रिकेट सेडियम में है ये माच लाहूर ने काफी डॉमिनेट कराए इस टॉर्नमेंट में साथ में से 6 गेम जीते हैं वो लास्ट हेट टू हेट गेम भी जीता है उन्होंने दोनों ही टीम्स ने 200 प्लस के स्कोर्स बनाये थे वहां पर दिस ट्रिव्यू इस पावर्ड बाई विजिन 11 लिंक मिलेगा आपको डिस्रिप्शन में अब जिसने भी विजिन 11 पे टीम मनाई है असली कियर दो वही करेंगे डाउनलोड विजिन 11 इस खेल में वित्ती है जोकिम ततो है और इसकी आदत पढ़ सकती है क्रप यह जिम्मिदारी से अपने जोकिम पर खेलें बात करें टीम्स के head-to-head record की तो 16 matches खेले हैं दोनों टीम्स ने पिशावर 9 जीता है और लाहोर सिरफ 7 जीता है बात करें venue analysis की तो रावल पिंडी cricket stadium में अगर last 10 matches देखें तो team batting first 5 बार जीती है team batting second भी 5 बार जीती है average first inning score रहा है 170 का दोस्तों एक चीज़ हम आपको बताना चाहेंगे हम इस game की जब recording कर रहे हैं तब तक 6 January का match नहीं हुआ है यहाँ पे और यह 5th January तक के data के base पे ही analysis किया गया है तो दोस्तों बात कर लेते हैं pace versus spin की तो pacers का strike rate रहा है 19 का और spinners का strike rate रहा है 21.9 का अगर venue records देखें तो Pishawar के batters में Babar Azzam ने 25 innings में 1083 runs बनाए है 60 plus का average रहा है इनका 1050s और 100 भी है Haris Sohail के 29 innings में 656 runs है close to 30 का average है 450s है Sam Ayoub के 7 innings में 238 runs है 34 का average है 250s है Aamir Jamal के 6 innings में 146 runs है 73 का average है और इनका highest score रहा है 47 not out का Robben Powell और Tom Kolar काडमोर दोनों ने ही 1-1 matches खेले हैं और दोनों ने half centuries मारी हैं उन matches में Pishawar के bowlers की बात करें तो वहब Riyas के 42 innings में 52 wickets हैं उस्मान कादर के 13 innings में 16 wickets हैं अर्षद इकबाल के 15 innings में 12 wickets हैं और Aamir Jamal का all-round performance है यहाँ पे bowling करते हुए भी 6 innings में 10 wickets हैं Strike rate है सिरफ 13.2 का लाहोर के batters की बात करें तो हुसेन तलात के 28 innings में 686 runs है average है 38.11 का 6.50 हैं फकर जमान के 24 innings में 6.24 runs है average है 27.13 का और 4.50 हैं अब्दुल्ला शफीक के 14 innings में 308 runs है average है 25.67 का और एक 50 भी है लाहोर के bowlers की बात करें तो हारिस रॉफ का यहाँ पे काफी अच्छा record है 13 innings में 23 wickets निकाले है Strike rate रहा है सिरफ 13 का शाहिन अफरीदी के 13 innings में 21 wickets है Strike rate है 14.6 का जमान खान ने भी 3 innings में 4 wickets लिए है यहाँ पे दोस्तों अब देख लेते हैं Top performers head to head fixture में सबसे पहले आ जाते हैं बाबर आजम 14 innings में 474 runs है close to 40 का average है 450 है वहब रियास के 16 innings में 19 wickets है Strike rate है 18.7 का हरिस रॉफ के 8 innings में 12 wickets है Strike rate है सिरफ 15.5 का अब चलते हैं Top picks की तरफ सबसे पहले देख लेते हैं Lahore Kalender से Top picks सबसे पहले आ जाते हैं फकर जमान 7 innings में 239 runs बना चुके हैं Highest run scorer है यह Lahore से 4th highest run scorer चल रहे हैं tournament में Last 2 innings में single digit score जरूर रहे हैं इनके पर जो head to head game खेला था उसमें 45 balls पे 96 की एक धुएदार पारी खेली थी इन्होंने और एक safe captainzy choice भी definitely होंगे इस game में Next topic हो जाते हैं Abdullah Shafiq अच्छा form चल रहा है हिनका काफी consistent batter है अभी तक 4 games खेले हैं tournament में 183 runs बना चुके हैं बहतनीन average रहा है इनका 47.75 का और एक 50 भी आई है Next topic is Sam Billings Wicket keeping से backup देते हैं अच्छे form में दिख रहे हैं अभी तक tournament में 4 innings में 136 runs बना चुके हैं और last match में इस tournament की अपनी पहली 50 भी करके आ रहे हैं Next topic हो जाते हैं Rajit Khan हमने इने last game में भी safe captaincy choice के लिए back करा था क्योंकि मुलतान में भी काफी left hand batters थे और ये 3 wickets लेके गए उस match में ऐसा same सा ही scenario है पिशावर के साथ भी top 5 में 3 left hand batters हैं और again हमें लग रहा है कि Rajit Khan फिर से game में हो सकते हैं lower down the order आके batting से भी contribute कर सकते हैं ये पिशावर के batters के against इनके match ups भी decent हैं tournament में अभी तक 5 innings में 9 wickets ले चुके हैं और अगर इनके आखरी के 3 games देखें तो 2-2 और 3 wickets लेके आ रहे हैं उन games में last topic हो जाते हैं शाइन अफरीदी highest wicket taker है अपनी team के 7 innings में 10 wickets ले चुके हैं although ये last 3 games में wicket list जरूर रहे हैं बट ये एक काफी threatening baller है इनका venue record भी काफी अच्छा है नई ball से भी डालते हैं death में भी bowling करते हैं अपना quota of awards पूरा करते ही हैं हमेशा ये और हमें लग रहा है कि सिंसे कुछ games में wicket list गए हैं अब ये फिर से bundles में wickets निकाल सकते हैं इस game में दोस्तो एक और player जिसकी हम बात करना चाहेंगे वो है सिकंदर रजा हमने शाहीन अफरीदी को back करा है आप यहाँ पे चाहें तो सिकंदर रजा को भी अपनी टीम में रख सकते हैं सामने काफी left hand batters है off spin डालते हुए दिखेंगे वो आपको और batting से तो वो contribute करके देते हैं अब चलते हैं topics from पिशावर जालमी की तरफ सबसे पहले आजाते हैं बाबर आजम venue पे close to 60 का आवरेज है इनका Lahore के against head to head games में भी close to 40 का आवरेज है tournament में अभी तक 6 innings में 178 runs बना चुके हैं second highest run getter है अपनी team से last के 2 matches में इनके single digit score जरूर रहे हैं बट हमें लग रहा है कि इनकी एक अच्छी inning due हो गई है अब और ये एक quality batter है और definitely capacity रखते हैं कि अच्छे runs करके देंगे आपको next topic हो जाते हैं Tom Kohler Kadmore highest run scorer है अपनी team से 8 innings में 216 runs करें हैं last के दोनों games में back to back 50s मार के आ रहे हैं बीच के overs में सिरफ इनको एक ही threat है जो possible हो सकता है और इसलिए हम इने definitely back करेंगे third and last topic हो जाते हैं पिशावर से वहब रियाज venue पे इनके numbers काफी अच्छे हैं 50 से उपर wickets लिए हैं इनोंने head to head record भी अच्छा है इनका अगर match up देखें लाहोर की batting line up के against तो वो भी decent है although वी तक tournament में ज़ादा कुछ नहीं किया है 6 innings में 4 wickets लिए हैं पर head to head game जो था उसमें इनोंने 2 wickets निकाले थे तो अब चलते हैं दोस्तों differential picks की तरफ सबसे पहले हो जाएंगे Harris Roff पिशावर के against इनका head to head record काफी अच्छा है venue record भी अच्छा है अपना full quota of overs definitely डालेंगे ये tournament में 7 innings में 8 wickets भी ले चुके हैं अगले topic हो जाते हैं Amir Jamal अच्छी bowling करके आएं last game में 3-4 लिया है इनोंने अपने पहले ही game में 5th bowling option जरूर है बट ये एक काफी handy batter भी है lower down the order अगर आप इनका national T20 cup का record देखें तो 8 innings में 165 runs करे थे इनोंने वहाँ पे और 8 innings में 9 wickets भी निकाले थे इनका venue का record भी काफी decent है batting balling दोनों से contribute किया है तो दोस्तों अब चलते हैं safe captaincy picks की तरफ वो इस game में हमारे लिए होंगे फकर जमान और बाबर आजन बात करें differential captaincy picks की तो वो होंगे tom kolar cadmore और abdollah shafiq तो दोस्तों अब team मनाने का time आगया है team मना लेते हैं तो wicket keeper section में हम definitely pick करेंगे Sam Billings को batter section की तरफ आ जाते हैं तो बाबर आजम, फकर जमान, street choices हो जाती है tom kolar cadmore और abdollah shafiq को भी हम रखेंगे चलते हैं all rounder section की तरफ सिकंदर रजा को आप चाहे तो ले सकते हैं यहाँ पर एक अच्छी pick होंगे इस game में bowler section की तरफ आते हुए हम यहाँ पर pick करना चाहेंगे राशित खान और शाइन अफरीदी को तो आज के preview में इतना ही दोस्तों ऐसे ही अगर और games के tips चाहिए insights चाहिए तो please don't forget to follow and subscribe Viewsport Women Premier League के भी previews हम कर रहे हैं उनको भी जरूर देखेगा तो जल्दी मिलेंगे अब next game के preview के साथ तब तक goodbye and take care